नमस्कार, आइए आज फिर बनाते हैं एक और मारवाड़ी सब्जी, जिसे मारवाड़ में चिटकियारो साग कहते हैं, यानी कि NARIYAL KI SABJI। तो चलिए देखते हैं NARIYAL KI SABJI बनाई कैसे जाती है। वैसे तो ये सब्जी पानी वाले नारियल के साथ बनाई जाती है। पानी वाला नारियल ना हो तो हम सूखे गोले के साथ भी इस सब्जी को बना सकते हैं। इसके लिए तीन चौथाई सूखा नारियल लेके छोटे-छोटे पीस काट लीजिए और दो घंटे गुनगुने पानी में भिगो दीजिए। दो घंटे भिगोने के बाद इन्हें छील लिया है। अब इन्हें पानी में दस मिनट के लिए थोड़ा ढककर उबाल लीजिए। नारियल को ढककर दस मिनट उबाल लिया है। गैस की फ्लेम ऑफ कर दीजिए और पाँच मिनट के लिए ढका रहने दीजिए। अब दो टमाटर, चार हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा लीजिए, मिक्सी में काट कर डाल लीजिए और पेस्ट बना लीजिए। मसालों में चौथाई चम्मच नमक और आधा आधा चम्मच मिर्च, हल्दी, धनिया ले लीजिए और कसूरी मेथी, जीरा और दो चुटकी हींग ले लीजिए। सब्जी को अच्छा कलर देने के लिए आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ले लीजिए। टमाटर की खटाई को बैलेंस करने के लिए एक चम्मच चीनी ले लीजिए। चीनी ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। कढ़ाई में एक टेबलस्पून तेल गरम कीजिए और हींग जीरा डालकर क्रेकल होने दीजिए। जीरा क्रेकल होने पर टमाटर, मिर्च और अदरक का पेस्ट डाल दीजिए और अच्छे से मिला लीजिए। साथ में सभी मसाले और कश्मीरी लाल मिर्च डाल दीजिए और मीडियम फ्लेम पर मसाले को अच्छी तरह से भून लीजिए। देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है, कढ़ाई छोड़ दी है। अब इसमें चीनी डाल दीजिए, साथ में उबले हुए नारियल डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए। अब एक कटोरी पानी डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए और ढककर 10 मिनट धीमी आंच पर पकने दीजिए। 10 मिनट बाद ढक्कन हटाएं। देखिए सब्जी बन चुकी है। अब इसमें चौथाई चम्मच गरम मसाला डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए। तैयार सब्जी को डोंगे में निकाल लीजिए और हरे धनिए की पत्तियों से गार्निश कीजिए। लीजिए स्वादिष्ट NARIYAL KI SABJI बनकर तैयार है। पूड़ी, पराठे या रोटी के साथ खाने का आनंद उठाइए। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।